Mahabharat के युद्ध में karna और arjun की भयंकर टक्कर इतिहास का सबसे निर्णायक क्षण था। karna की अद्वितीय शक्ति और arjun की युद्ध कला के बीच यह युद्ध एक ऐसी घटना है जिसने पूरे युग का भविष्य निर्धारित किया। लेकिन क्या होता अगर arjun का रथ karna के प्रहार से हवा में उड़ गया होता? karna के पास वो दिव्य शक्ति थी जो arjun के किसी भी प्रहार को नष्ट कर सकती थी। लेकिन arjun का रथ भी साधारण नहीं था। यह रथ भगवान hanuman के आशीर्वाद से सशक्त था। hanuman जी arjun के ध्वज पर विराजमान थे और उनकी उपस्थिति ने arjun के रथ को अद्भुत शक्तियां प्रदान की थीं। जब arjun प्रहार करते थे तो karna का रथ दूर तक खिसक जाता था। arjun के बाणों में वो शक्ति थी जो karna के रथ को पीछे हटने पर मजबूर कर देती थी। लेकिन जब karna प्रहार करते थे तो भगवान श्री krishna के कारण arjun का रथ मुश्किल से एक तिल भर ही पीछे हटता था। भगवान श्री krishna जो arjun के सारथी थे, उनकी दिव्य शक्ति और कुशलता ही थी जो arjun के रथ को स्थिर रखती थी। जब karna ने अपना शक्तिशाली अस्त्र arjun पर छोड़ा तो वह बाण इतना प्रचंड था कि arjun का रथ हवा में उड़ सकता था। लेकिन श्री krishna ने अपनी कुशलता से रथ को संभाला और उसे अधिक हानि नहीं होने दी। अगर karna का वह प्रहार बिना किसी बाधा के arjun के रथ पर लगता तो निश्चित ही arjun का रथ हवा में उड़ जाता और arjun की पराजय संभव हो जाती। लेकिन karna की दिव्य शक्ति और arjun के रथ की अद्भुत रक्षा का यह संगम इस युद्ध को निर्णायक बनाता है। Mahabharat युद्ध के बाद arjun को एक विचित्र अनुभव हुआ। जब arjun ने अपने रथ से उतरने का प्रयास किया तो भगवान श्री krishna ने उन्हें पहले उतरने से रोका। श्री krishna स्वयं रथ से पहले उतरे और उनके उतरते ही arjun का रथ आग की लपटों में घिर गया। यह वही रथ था जिसने पूरे Mahabharat युद्ध में arjun को विजय दिलाई थी, लेकिन अब वह अग्नि में जलने लगा। यह आग उसी दिव्य शक्तियों का प्रतीक थी जिन्होंने पूरे युद्ध के दौरान arjun के रथ को सुरक्षित रखा। श्री krishna ने arjun को बताया कि यह अग्नि उन सभी दिव्य अस्त्रों का प्रभाव है जो पूरे युद्ध के दौरान arjun के रथ पर लगे थे। भगवान hanuman का आशीर्वाद और श्री krishna की रक्षा ने arjun को उन प्रहारों से बचाए रखा जिनसे उनका रथ कई बार नष्ट हो सकता था। लेकिन अब जब युद्ध समाप्त हो चुका था और विजय arjun के हाथ में थी, उन दिव्य शक्तियों का प्रभाव समाप्त हो गया और रथ को अपने अंतिम क्षणों में अग्नि में जलना पड़ा। Mahabharat के युद्ध में arjun की विजय केवल उनके कौशल और पराक्रम से नहीं, बल्कि कई दैवीय शक्तियों और संयोगों का परिणाम थी। अगर karna के प्रहार से arjun का रथ हवा में उड़ गया होता तो शायद इतिहास की कहानी कुछ और ही होती। लेकिन श्री krishna और hanuman जी की कृपा से arjun ने उस महान युद्ध को विजय के साथ समाप्त किया और उनके रथ का अंतिम संस्कार उस महायुद्ध की समाप्ति का प्रतीक बन गया।